आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, आपका आज का प्रश्न है, कौन सा नियम सीखने के मुख्य नियमों में शामिल नहीं है? आपके पास में चार विकल्प हैं, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम, बहु अनुक्रिया का नियम। तो चलिए हम जान लेते हैं क्या कि थॉर्नडाइक के अनुसार, किसके अनुसार? थॉर्नडाइक के अनुसार ई एल, ठीक है, इनका नाम था पूरा ई एल थॉर्नडाइक, ठीक है। तो थॉर्नडाइक ने क्या किया था? थॉर्नडाइक ने सीखने के, इन्होंने सीखने के तीन मुख्य नियम दिए थे, सीखने के तीन मुख्य नियम दिए थे, ठीक है। अब वो तीन मुख्य नियम कौन-कौन से हैं, अगर हम उसके बारे में जानने जाएं तो वो तीन मुख्य नियम आपके कुछ इस प्रकार है। पहला नियम आपका होता है क्या? तत्परता का नियम। पहला होता है तत्परता का नियम। दूसरा है आपका अभ्यास का नियम, अभ्यास का नियम, ठीक है। और जो तीसरा है आपका वो है आपका क्या? प्रभाव का नियम, ठीक है। ये तीन मुख्य नियम थॉर्नडाइक ने दिए। तीसरा प्रभाव का नियम। अब आपसे प्रश्न क्या कह रहा है? प्रश्न कह रहा है कि कौन सा सीखने के मुख्य नियमों में शामिल नहीं है। तो आप देखिए तत्परता का नियम शामिल है इसलिए ये उत्तर नहीं होगा, अभ्यास का नियम भी शामिल है तो इसलिए ये भी उत्तर नहीं होगा, और प्रभाव का नियम भी शामिल है तो इसलिए ये भी उत्तर नहीं होगा। बचता आपके पास में बहु अनुक्रिया का नियम। तो हम जान लेते हैं क्या कि बहु अनुक्रिया का नियम कौन सा नियम है। तो हम कह सकते हैं क्या कि जो बहु अनुक्रिया का नियम है वो सीखने के मुख्य नियमों में शामिल नहीं है, बल्कि ये क्या है, ये सीखने का गौण नियम है। ये क्या है? ये है सीखने का, सीखने का गौण नियम है। गौण मतलब क्या हो सकता है, आप कह सकते हो कि सीखने का गौण या फिर सहायक नियम है, ठीक है। तो ये सीखने का क्या है, सहायक नियम है, मुख्य नियम नहीं है। तो इसलिए बहु अनुक्रिया का सिद्धांत अर्थात तीसरा विकल्प आपका सही उत्तर हो जाएगा। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।